Atm card का मैसेज नहीं आने पर क्या एटीएम कार्ड प्रोवाइड नहीं किया जाएगा? देखिए, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का जो प्रॉब्लम है डेबिट कार्ड का या चिप शॉर्टेज का प्रॉब्लम बताती है कई जगह, क्योंकि कई ब्रांचों में ऐसा नियम है कि उनको जो बोल दिया जाता है, कोई भी कस्टमर विजिट करते हैं कि सर हमारे यहाँ चिप शॉर्टेज है, तो ऐसे में क्या जिनका एटीएम कार्ड का मैसेज रिसीव नहीं हुआ है उनका, यानी कि ऑनलाइन थ्रू भी बहुत कोई अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि 90% लोग तो मोबाइल बैंकिंग के थ्रू ही अप्लाई कर रहे हैं, बहुत ही कम लोग हैं जो ब्रांच विजिट करके अप्लाई करते हैं। तो लेकिन मेरा जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से मैं आपको एक चीज़ सजेशन देना चाहूँगा कि आप लोग अगर ऑफलाइन अप्लाई करते हैं सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का डेबिट कार्ड, ऐसे में काफ़ी बेटर रहेगा। मेरे हिसाब से जो ऑफलाइन प्रोसेस है वो काफ़ी बेस्ट है, लेकिन ऑनलाइन थ्रू भी एक हिसाब से बेस्ट ही है, क्योंकि उसमें भी जो अप्लाई करने के बाद अपडेट के बाद जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया ने नवंबर दिसंबर में जो अपडेट दिया था उस हिसाब से तो काफ़ी बेस्ट है। ऑनलाइन थ्रू इंडियन पोस्ट के थ्रू आपको डेबिट कार्ड सेंड किया जाएगा। और जिनका एटीएम कार्ड का मैसेज नहीं आता है इशू का, यानी कि अगर उनको मैसेज ही नहीं आया कि उनको मालूम ही नहीं है कि उनका डेबिट कार्ड इशू हुआ है कि नहीं, एक्चुअली तो जो डेबिट कार्ड का मैसेज है वो तीन दिन के अंदर आपके फ़ोन पे आ जाना चाहिए। अगर मान लीजिए किसी किसी का वेटिंग लिस्ट में जाता है तो ऐसे में पंद्रह दिन हाईएस्ट टाइम लगता है। पंद्रह दिन में भी अगर आपका मैसेज रिसीव नहीं हुआ तो ऐसे में आपका डेबिट कार्ड का इशू ही होना असंभव है, यानी कि आपका डेबिट कार्ड इशू ही नहीं हुआ। वैसे आप लोग का एक तरीका है जो बिना इंटरनेट बैंकिंग या मोबाइल बैंकिंग या बिना ब्रांच विजिट करे हुए पता लगा सकते हैं कि आपका डेबिट कार्ड इशू हुआ है कि नहीं। उसके लिए आपको सिर्फ हेल्पलाइन नंबर पे कॉल करना है, लेकिन हेल्पलाइन नंबर पे जो कॉल लगती ही नहीं है जल्दी, अब किस कारण से नहीं लगती, क्योंकि वहाँ जो है बहुत ही यूजर्स कॉल करते रहते हैं, इसी कारण से वहाँ पर आपका कॉल जो है बहुत ही मुश्किल से लगेगा। तो ऐसे में हो सकता है आप लोग एक दो दिन भी ट्राई करें ना लगे, क्योंकि ऐसे मुझे केस देखने को मिला है वहाँ पे। लेकिन आप लोग पता कर सकते हैं कि आपका डेबिट कार्ड इशू हुआ है कि नहीं, वो लोग बता देते हैं। पहले जो है नहीं बताया करते थे, लेकिन अब जो है वो क्लियरली बता देते हैं कि सर आपका डेबिट कार्ड इशू हुआ है कि नहीं। तो ऐसे में वहाँ से आप लोग पता कर सकते हैं। और आपका जो मैसेज किसी किसी का ऐसा होता है कि मैसेज रिसीव भी हो जाता है, वो डिलीट कर देते हैं, या किसी कारणवश से सर्वर प्रॉब्लम की वजह से आपको सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया तो भेज देती है, लेकिन आपके फ़ोन पे रिसीव ही नहीं होता। ऐसे में उनको डरने की कोई बात नहीं है। इंडियन पोस्ट ऑफिस आप लोग एक महीने में या पंद्रह दिन में विजिट कीजिए तो आपको मिल जाएगा। वैसे सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया दिसंबर के बाद जो है काफ़ी fast forward debit card provide कर रही है। आई होप कि आपकी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, वीडियो अच्छी लगी, like share subscribe, thank you.